जी नमस्कार मैं ब्रजेश सिंग और आप देख रहे हमेशा की तरद सहस्त्र न्यूज और ये जो भव्य मंदीर हमारे पीछे देख रहे हैं ये इसका आयू लगभग 200-300 साल पहले का ये मंदीर है और आप जान जाएए ये मंदीर पुर्णिया जिले के के नगर परखंड मे राम नगर गाउं में अवस्थित है और ये लगभग 300-400 साल पुराना मंदीर है और ये संकर भगवान का मंदीर है और हम आपको अंदर का द्रिश्य दिखाते हैं और बताने की कोशिज भी करते हैं कि हमारे जो कोशी छेत्र है यहां इतने भव्य भव्य मंदीर है जिनकी कि आपको बताएंगे और दिखाएंगे भी और यहां कुछ पुरोहित लोग हैं, हमारे इस मंदिर के पुरोहित लोग हैं, उनसे भी जानने की कोशिस करेंगे, कि आखिर यहां जो भी यह मंदिर है, इस मंदिर को किसने बनवाया था, और इसके बारे में और भी चीजे, जो कि एक मंदिर का इतिहास हमेशा होता है, वो स प्राचीन शीव मंदिर राम नच यह यहां लक्षा हुआ है इसकी फविता आपको है इसकी मानुप चलेगा कि आप देख सकते हैं कि इसके डिर्द गिर्द ना कोई हमों है और नहीं कोई वस्ती है चारो तरफ शिर्फ आप खेती-खेत मिलेंगे और इसी के बीच यह मंदिर है चलिए पुरोही जी भी आगए है पुरोही जी आपका क्या नाम है नंद्र हाल मांदा आपको देखिये यह मंदिर की भव्यता अंदर का ग्रिश्य भी हम आपको दिखाते हैं देख सकते हैं इसकी बनावट से ही आपको पता चलेगा कि इसकी जो इतना पुराना यह मंदिर का ग्रिश्य भी आपको देख सकते हैं मूर्ति हैं यह आप देख कहां पनमा लगा सकते हैं यह पत्तर का भगा कि देख सकते हैं कि आपको देखने को कि काफी प्राथिम मूर्ति है देखें लिए देखिये इस पुराना मुर्ती है यह संग्मर्मर का है देख सकते हैं अपनी पुराणी मंदिर में उति और भी हम दिखाएं यह देख सकते हैं आप उपर पसपरकार का यहाँ पर नदकासी का नजारा है यह देखें यह कि इतना भव्य बनाया लियाता उस जवाने में इस मंदिर की खाकियत भी है कि इसके इर्थ गिर्थ आपको कोई गाउं कोई सहर नहीं है और ऐसा नजारा आपने साइट कई किसी मंदिर में नहीं देखा हो जो यहाँ है यह दिखें किस प्रकार से संक्रवर्वान का लिंग जो है इसको किस प्रकार से रखा लिया है देखें किस प्रकार से इसको बाहर के तरब से भी इसको सजाया गया है अल्थर से देख सकते हैं आपको दिखाया भी यहां कितनी अच्छे चिन्ना काशी भी है सबसे उपर देखें कितना अच्छा से उस जमानी इसको बनाया गया था अब देख सकते हैं आपको दिखाया दिवाल का किस प्रकार से इसको सजाया गया था यह देखें यह बाहर का त्रिश्य है और कभी फिर्शत कपल अगर आपको मिले तो इस मंदिर का अवलोखन करने जरूर आईए कि यह हमारे छेतर में है हम लोग दूर दूर जाते हैं लेकिन हमारे पास में ही इतनी प्राचिन मंदिर है तो इसको नहीं देना है यह है तो बबाबाई बताई है कि इ कितना दिन पहले का प्रस्टे अब आपके परदादा भी नहीं जाए परदादा भी नहीं जाए तो इस मंदिर के संचालक है तो यह बताईए रमेश जी कि इस मंदिर के बारे में आपको क्या मालूम है कितना साल पहले का परदादा भी नहीं जानते हैं लेकिन ही जानते हैं कि एस्टेट लोग बनवाए हुए थे पताचलाच पहले के राजा महराजा लोगी परवा के रखे थे अच्छा और इसके अबारे में आप नहीं आते कि कम का मंदिर है लेकिन आस्था विस्वास यहां के लोगों का इस मंदिर पर बहुत है दो हगार इसमी से यहां में संचालाण नहीं किया जिसे की अस्टाम होता है बहतर घंटा करता है जिए जिए कि अच्छी बड़ी बात है हम आपको अपने इतने भी हमारे चैनल को इस देखनी वाले लोग है इस मूर्ती के उपकर यह मूर्ती मैं आपको बता हूं आरे इतना पुराना मूर्ती है यह मैं बार बार अपने चैनल को दिखाना है कि यह मूर्ती उन्पोनी देखनी है साइद सीखिनी पूर्ड़ कीई जाय तव ही पता चलेगा कि यह कितनी पुरानी मूर्थी है लेकिन मेरे हिसाब से यह 300-400 साल पहले की मूर्थी है जी तिन तो चाहिए 500 बर्स ही कहा है तो हम अपने दर्सकों को बस इतना कहना चाहेंगे कि एट बार चे नगर का यह चेत्र में इसको आए और जरूर जरूर एक बार इस मंदिर में आए और अपना जो भी मनो कामना हो यहां जरूर मांगे अवस्य पूरा होगा यहां के जो भी लोग है दिखें हम दिखाना चाहरा है कि इसके भुवता कितनी है इसको किस धंग से बनाया गया था उस समय उस जवाने में यह आप देख सकते है इसमें जारूर भगल था तूट गया तो फिर ही बनाया गया अच्छा यह अभी फिला एक बार उनसे जरूर आग्रह करेंगे कि इस मंदीर में एक बार जरूर आये मत्था टेकने के लिए क्योंकि यह मंदीर हमारे लोकल छेत्र में है पुर्णिया टिस्तिक में है और हम लोग कई हजार उपए या लाखों रुपए खर्ज करके हम एवन दूरी जहां भी दूर दूर भी हम लोग जाते हैं मत्था टेकने के लिए लेकिन हम अपने पगल के इतने भव्य मंदीर के पास नहीं आपाते हैं और एक बार जरूर आना चाहिए देखना चाहिए दिखनिक मनाने के मत्थम से भी आपा सकते हैं